rajasthanpolice की बर्बरता गांव में देखने को मिली। Shrikant के घर पर दबिश के दौरान Shrikant की पत्नी जो गर्भवती थी उसके चोट लगी और उसके पेट में जो बच्चा था वो ख़त्म हो गया। मैं इस वक्त Shrikant के घर पर ही हूँ मौजूद और Shrikant के जो भाई हैं हम उनसे बात करेंगे कि Shrikant के घर में उस रात क्या तांडव मचा था, आपका क्या नाम है और उस रात क्या हुआ था?
आ, मेरा नाम Vishnu Sharma है। ये 16 की रात 17 की सुबह में लगभग 3 बजे चालीस से 50 पुलिस वाले आए थे और उन्होंने मतलब हमारे दरवाजे खटखटाने शुरू किए, लात घूसा मारने स्टार्ट करे कि वे दरवाज़ा खोलो खोलो खोलो, इस टाइप से। मेरी मम्मी, मेरा भाई, मेरे पापा बैठक में सो रहे थे।
तो ये तीस चालीस जो लोग आए थे वो ड्रेस में थे या बिना ड्रेस के थे?
लगभग 40 के आसपास तो ड्रेस में ही थे लगभग, और 10 के आसपास सिविल में थे।
अच्छा, फिर क्या हुआ था?
और उन्होंने मम्मी ने दरवाज़ा खोला तो उसमें मेरे भाई और मेरे पापा को उन्होंने पकड़ लिया। उसके बाद पुलिस फिर कुछ भी 20-30 पुलिस भीतर भी घुसी है। उन्होंने हमारे दरवाजे खटखटाए हैं, उन्होंने दरवाज़ों में लात मारी है। उसके बाद मैंने दरवाज़ा ख-, खोला है तो मुझे भी पकड़ लिया है। उसके बाद फिर दूसरा रूम में लात घूसे मारे, खोलो खोलो खोलो। उसमें मेरी भाभी और उसके बच्चे सो रहे थे और मेरी भाभी ने जैसे दरवाज़ा खोला, उन्होंने उसने धक्का मारा। उसमें मेरी भाभी 9 महीने से गर्भवती थी, बच्चा होने ही वाला था, डिलीवरी का टाइम था, तो मेरी भाभी वहीं गिर गई थी। उसके बाद उन्होंने वहाँ पे छानबीन करी है, Shrikant कहाँ, Shrikant कहाँ है, तो मतलब गद्दे वद्दे फेंके हैं बेड के और मतलब सोफा वोफा के आसपास इध को इध विध को फेंका है और वहाँ से एकदम हमें लेके निकल गए हैं। रोड पे मेरे पापा को छोड़ दिया, हम दोनों भाइयों को उठा लिया यहाँ से। और हमें थोड़ 2 मिनट के लिए नगीना थाना गए हैं गाड़ी, वहाँ से हमें उतारा नहीं है, तुरंत वहीं से डायरेक्ट राजस्थान ले गए।
राजस्थान में कहाँ लेकर गए और आपको Shrikant पे क्या आरोप थे?
राजस्थान में हमें पहाड़ी थाना ले गए हैं। पहाड़ी थाने में हमें बैठा दिया गया था वहाँ ले जाके। और उसके बाद ये रात का टाइम था, लगभग सुबह का मतलब 3-4 बजे का टाइम था। उसके बाद उन्होंने 10 बजे के आसपास हमसे पूछताछ चालू करी है। पूछताछ में उन्होंने यही पूछा था, Shrikant कौन है, क्या काम करता है, आपका क्या रिलेशन है और आपका क्या लगता है, आप क्या करते हो, आपका छोटा भाई क्या करता है, आपका पापा क्या करते हैं, आपकी रिश्तेदारियां कहाँ कहाँ हैं, इस टाइप से उन्होंने हमसे पूछताछ करी।
अच्छा, तो लगभग कितने घंटे तक आपसे पूछताछ चली थी? फिर आपसे क्या कहे कि आपको छोड़ दिया था, जमानत दी, क्या करा था उन्होंने पुलिस ने?
पूछताछ तो हमसे, अ, सुबह से लेकर दूसरे दिन तक चली है और लगभग 5 अधिकारियों ने हमसे पूछताछ करी है अलग-अलग करके।
और जमानत, हम कोई क्रिमिनल थोड़ी ना थे जो हमारी जमानत होगी। हम तो उन्होंने वैसे ही पूछताछ के लिए पकड़े थे, ना हमारा कोई केस है ना कोई वैसा है। फिर उन्होंने पूछताछ करके थोड़ा उन पे दबाव था तो वहाँ पे असदुद्दीन ओवैसी आ रखा था, इस वजह से उन्होंने होल्ड कर रखा था। उसके बाद उसकी रैली जाने के बाद हमें जो उनकी पूछताछ थी वो कंप्लीट हो चुकी थी, उन्होंने हमें छोड़ दिया था।
Shrikant पे क्या आरोप लगे हैं? Shrikant को पकड़ने के लिए जो पुलिस यहाँ पर आई थी उस पर क्या आरोप है और वो क्या करते हैं? Shrikant क्या करते हैं? Shrikant के बारे में बताइए थोड़ा।
Shrikant मतलब एक तो हमारा गांव में छोटा मोटा जमींदारा है और बाकी Shrikant एक गौ भक्त है और समाज सेवा करता है वो। और बाकी जब भी मतलब कोई कहीं भी गोकशी होती है उसमें वो कभी भी अकेला नहीं रहता है, मतलब हमेशा पुलिस के साथ रहता है और पुलिस के साथ ही मतलब कोई भी कहीं भी गोकशी होती है उसको रोकता है, जिसमें सीआई स्टाफ भी होता है, कभी वो अकेला नहीं होता और हमेशा कानून के अंदर ही वो काम करता है, कभी कानून से ऊपर काम नहीं करता है।
उस दिन क्या हुआ था? दो जो मुस्लिम, अ, लड़कों की मौत हुई है उसका आरोप लगाया उनके ऊपर, उस दिन क्या हुआ था? उन, उसकी कुछ जानकारी है जो rajasthanpolice लगा रही है?
पहले हमें इस चीज़ की जानकारी नहीं थी, लेकिन बाद में हमने भी ये चीज़ फ़ोनों पे ही देखी है कि भाई ऐसे ऐसे वहाँ पे राजस्थान में दो लड़के मर गए हैं। हमारे किसी भी परिवार को इस चीज़ के बारे में मालूम नहीं है। Shrikant भी जिस दिन की ये वारदात है, जिस दिन ये लड़के मरे हैं, उस दिन भी Shrikant पहले तो दिन में घर ही था, रात में नौ बजे से लेकर बारह बजे तक एक गुड़गांव में एम्बियंस मॉल है, वहाँ पे था, वहाँ पे अपने दोस्तों के साथ कोई पार्टी में था। उसके बाद वो एक बजे के आसपास अपने घर आ गया है। वहाँ पे सारे कैमरे हैं, सीसीटीवी फुटेज हैं, सब कुछ है। पुलिस वहाँ देखे, खंगाले, वहाँ पे सब चीज़ मिलेगा, ऐसी कोई बात नहीं है।
रात में एक बजे अपने घर आ गया था, फिर, अ, फिर कब नि-, कितने बजे निकला फिर?
रात में एक बजे अपने घर आ गया था, वो फिर घर ही रहा है, फिर घर ही रहा है वो।
अच्छा, तो मतलब वो घर से बाहर नहीं गया था।
नहीं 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 कर सकते।
तो rajasthanpolice जो आरोप लगा रही है वो आपके हिसाब से गलत है?
rajasthanpolice ने मतलब बिना तफ्तीश करे किसी के दबाव में सारे नाम लिख लिए हैं, क्योंकि ये नाम चर्चित है, नाम है, इनको सब जानते हैं इन नामों को। लगभग ये पांच नाम है, ये इन इलाके में सब जानते हैं इन नामों को।
अच्छा,
तो इन नामों को उन्होंने मतलब एक दबाव में नाम लिख लिया है। को-, अभी तो यही जांच नहीं हो पाई है जो उस गाड़ी में बच्चे मरे हैं वो किसके हैं, क्या नाम है उनका। बस ऐसे ही गाड़ी के बेस पे भाई ये गाड़ी उनकी है, इसी बेस पे उन्होंने वो कर लिया दर्ज।
गाड़ी किसकी थी?
गाड़ी मुझे लग रहा है उन जो बच्चे मरे हैं उसके परिवार में किसी की है, और रिश्तेदारी में से उनके कोई मामा मामा की निकली है वो।
आप कहने का मतलब आपका ये है कि Shrikant मौके पे नहीं था, पुलिस उसे फंसा रही है, उसकी लोकेशन कहीं और थी।
जी जी जी, यस यस पुल हाँ यस यस पुलिस उसकी लोकेशन उधर की नहीं है ना, हमारी किसी की लो-, लोकेशन की उधर है ना, हमारा तो कभी कोई लेना देना ही नहीं इस चीज़ से। हम मैं नौकरी करता हूँ खुद।
अच्छा, अब ये जो घटना घटी थी उसके बाद पुलिस ने जो दबिश दी है, उसके बाद जो बच्चे की मौत हुई उसमें आप लोगों ने कोई तहरीर दी है फिर दोबारा से?
हाँ, हमने पुलिस से कंप्लेंट करी है, पुलिस आज हमारा मुकदमा दर्ज हो जाएगा rajasthanpolice के खिलाफ। और क्या कहते हैं, भाई हमारी भी तो मौत हुई है बच्चे की, तो हमें इससे राजस्थान पुलिस से हमें एक तरीके से हमें न्याय की मांग है कि हमारा बच्चा जो मरा है वो इनकी गलती से मरा है।
किस थाने में आपने तहरीर दी है और पुलिस द्वारा क्या आश्वासन दिया गया? तहरीर पर अभी तक मुकदमा दर्ज किया गया नहीं किया गया?
आज हमारे बच्चे का पोस्टमार्टम हो जाएगा और उसके बाद नगीना एस एच ओ हैं और एस पी साहब है, सबने आश्वासन दिया है, मुकदमा दर्ज हो जाएगा।
तो आप हैं Shrikant के भाई और उन्होंने अपनी जो घटना घटी है अपने मुंह से बताया है, सारी बात बताई। उनका कहना है कि रात में तड़के तीन बजे पुलिस वाले तीस से चालीस की संख्या में आते हैं, घर में तोड़फोड़ करते हैं और महिला के साथ धक्का मुक्की में उस जो नवजात बच्चा है उसकी हॉस्पिटल में मौत हो जाती है। फिलहाल बच्चे के शव को अस्पताल में रखा गया है, पोस्टमार्टम के बाद ही अगली कार्रवाई की जाएगी। परिवार की मांग है कि हमारे जो बच्चे की मौत हुई उसमें मुकदमा दर्ज किया जाए, उसमें उनको इंसाफ चाहिए। राजस्थान पुलिस द्वारा Shrikant पर जो आरोप लगा गए हैं उस पर परिजनों का कहना है कि ये आरोप निराधार हैं। Shrikant के दोस्त का कहना है कि चौदह फरवरी और पंद्रह फरवरी को Shrikant उनके साथी थे। Shrikant चौदह तारीख को गुड़गांव के एक मॉल से अपने एक दोस्त के साथ यहाँ अपने घर के बाहर रुके थे। मैं उसी जगह पर मौजूद हूँ। ये उनके घर पर जाने का जो रास्ता है, यहाँ पर Shrikant को उनके दोस्त ने छोड़ा था और यहाँ से महज पचास मीटर की दूरी पर ही Shrikant का मकान है, जो वो अपनी गाड़ी से उतर के पैदल पैदल अपने घर गए थे। Shrikant के जो दोस्त हैं उनसे हम बात करने की कोशिश करेंगे कि जिस रात ये घटना घटी है उस रात Shrikant, आपको पता है वो कहाँ थे?
Shrikant चौदह तारीख को दिन में मेरे साथ थे। तीन बजे समथिंग हम गुड़गांव के लिए गए थे। गुड़गांव शाम को पहुंचे थे। शाम को हमने ते-, बारहवीं की मैं अपने फ़ोन से मैंने अपना वो खा जो रेस्टोरेंट है उसका बुक चार बंदों के लिए खाना बुक किया था। उसमें खाना खाने के बाद हम ग्यारह बजे वहाँ से निकले थे। ग्यारह बजे के बाद हमें एक बज गया था घर, घर पे। एक बजे मैंने Shrikant जी को यहीं उतारा था। फिर मॉर्निंग में सुबह मुझे खेतों पे मिला था पंद्रह तारीख को सुबह मॉर्निंग में। मॉर्निंग में फिर मुझे दिन में कई बार मिला था गाँव में ही। गांव में मिलने के बाद सोलह तारीख को मुझे शाम को सोलह तारीख को चार बजे समथिंग अड्डे पे मिला था। उसके बाद मैं एक दोस्त को कपड़े देने के लिए गया था, शादी में जा रहा था, मनोज शर्मा उसका नाम है। पुन्हाना में कपड़े देने के लिए गया तो मुझे, अ, कम से कम आठ दस गाड़ी थी पुलिस की, उन्होंने मुझे घेर लिया और मैं कपड़े दे के आ रहा था, जैसे उन्होंने मुझे घेरा और उन्होंने मुझे रोका, कहाँ से आ रहा? मैंने पुन्हाना से आ रहा हूँ। और
राजस्थान पुलिस थी या हरियाणा पुलिस, दोनों थी?
दोनों थी,
तो उन्होंने आपको रोक लिया फिर?
रोक लिया। हाँ, पहले हरियाणा पुलिस ने मुझे रोका था, राजस्थान पुलिस बाद में आई थी। हरियाणा पुलिस ने रोका मुझे, कहाँ से आ रहा है? मैंने कहा मैं पुन्हाना से आ रहा हूँ, दोस्त एक मनोज शर्मा उसके कपड़े देने के लिए गया था, वो शादी में जा रहा था, उसको मैं कोट पैंट देने के लिए गया था। उसको कोट पैंट देने के बाद वो पुलिस आ गई थी, मैंने उसको सब बता दिया था।
उसके बाद मुझे वो अपने साथ ले गए थे पूछताछ के लिए। पूछताछ लेने के बाद मुझे बहत्तर घंटा कस्टडी में रखा, पर पूछताछ की और मुझे मैंने यही बताया उनको, Shrikant मेरे इसमें साथ है, उसका कोई इसमें लेना देना नहीं है मुझे लगता है।
तो आपको कहाँ, यहीं नगीना थाने में रखा था या राजस्थान पुलिस अपने साथ लेके गई थी?
राजस्थान पुलिस अपने साथ लगी थी, झुरेड़ा थाना में मुझे रखा था बहत्तर घंटा।
तो आपको और उनके Shrikant के भाइयों को दोनों तीनों को साथ ही छोड़ा था?
नहीं नहीं नहीं, मेरे साथ नहीं था उनका भाई, मुझे अलग ले गए थे वो, अलग ले गए थे झुरेड़ा थाना में।
अच्छा, आपको अलग ले गए थे। तो कोई किसी तरह की मारपीट वगैरह करी गई थी पुलिस द्वारा?
नहीं, मुझे पूछताछ की थी ओनली, मार्केट मारपीट नहीं।
क्या क्या पूछा पूछताछ में, क्या क्या पूछा उन्होंने?
पूछताछ की थी Shrikant के कहाँ जाता है, कहाँ रहता है, उसके साथ कब मिला था, तो उससे मैंने उसको सब यही बता दिया। मुझे सर उस चार बजे मिला था उसको, उसके बाद मैं नहीं मिला था। मैं अपने कपड़े देने, दोस्त के लिए कपड़े देने के लिए आया था यहाँ पे, उसके बाद मुझे कोई लेना देना नहीं Shrikant से। इससे बाकी गांव में तो सबसे ही मिलना जुलना रहता है, मेरा गांव का है कि मेरे परिवार का भी नहीं है वो, बाकी मिलना जुलना रहता है।
बिल्कुल, इनका कहना है कि Shrikant को जो जिस तरीके से आरोप राजस्थान पुलिस द्वारा लगाए जा रहे हैं, वो इनका कहना है कि ये, अ, निराधार है, क्योंकि Shrikant, अ, जिस तारीख की घटना है उस दिन वो उनके साथ था। अब पुलिस, हरियाणा पुलिस और राजस्थान पुलिस दोनों इस पूरे मामले की जांच कर रही है। कैमरा पर्सन नदीम के साथ अंशुमन यादव, न्यूज़ जिला हरियाणा।